तो हेलो दोस्तों, मैं आप का स्वागत करता हूँ आपके अपने SHARMA JI INTERIOR dot com पे। तो पिछली वीडियो पे आप लोगों ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिया, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। मैं उस पर सोच ही रहा था काफ़ी व्यूज़ आएंगे कि नहीं, उसी चक्कर में मेरा हाथ कट गया, जो कि दिखाना थोड़ा अच्छा नहीं माना जाएगा, पर कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है, गलती से हाथ कट गया था, मेरी गलती की भी। पर फिलहाल मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आज आप किस तरीके से अपने घर का बजट कम कर सकते हैं। अगर आप एक नया घर बनवा रहे हैं और आप सोचना चाहते हैं कि किस तरीके से हम उसमें लकड़ी की कॉस्टिंग को कम कर सकें, खाली मैं लकड़ी की कॉस्टिंग का बताऊंगा क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि ईंटा, मोरंग, बालू, उन सब की मैं कटिंग नहीं बताऊँगा कि उस तरह की उस सभी का आप रेट कैसे कम करवा सकते हैं। पर मैं आप जो पर मैं जो आज आपको जानकारी दूंगा वो खाली लकड़ी के बारे में होगा कि आप अपने घर में लकड़ी का जो भी काम होता है उसका जो भी पैसा रहता है वो किस तरीके से कम करा सकते हैं। कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जो आपके घर में काफ़ी इम्प्लीमेंट रहेंगे और काफ़ी यूज़ आएंगे जब भी आप नया घर बनवाएंगे। तो उन सभी से आपका लगभग कम से कम पंद्रह से तीस हज़ार रुपये तक का पैसा बच जाएगा। अगर आप तीन चार फ्लोर बनवाते हैं तो लगभग एक लाख का आपका पैसा बच जाएगा अगर आप ये करते हैं तो। चलिए मैं वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला ज़रूरी काम होता है कि आपको घर को डिसाइड करना है कि आपको कितने पल्ले या दरवाजे रखने हैं। अब देखिए, अगर एक घर है तो उसमें देखिए, अगर मान के चलिए हज़ार स्क्वायर फीट का घर है या फिर पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का है, तो देखिए उसमें रूम के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने आपको दरवाजे चाहिए। अब देखिए, एक रूम में एक दरवाज़ा, अधिक से अधिक दो दरवाज़ा। हर रूम में अगर आप दो दरवाज़ा देंगे तो थोड़ा सा वेस्टेज होता है, या फिर कह सकते हैं आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप उड़ाइए, जितना मन करे उतना उड़ाइए, मैं क्या होता बताने वाला। पर अगर आपको कम करना है तो आप कम से कम दरवाज़ों का प्रयोग करें, जितने भी रूम है उसमें कम से कम। और देखिए, अगर आपको अपने घर में एसी लगवानी है तो आप खिड़की का प्रयोग बहुत ही कम करवाएं, क्योंकि देखिए जिसके घर में एसी लगता है उसके घर में पहली बात तो इन्वर्टर रहता है, तो उसको जो खिड़की लगती है वो रोशनी के लिए आती है, तो उसका भी काम ख़त्म हो जाता है। देखिए, जब गर्मी होती है तो आप लोग एसी चला लेते हैं, और जब ठंडी होती है तो वैसे भी खिड़की बंद रहती है, तो खिड़की खुलती है नहीं। तो इसलिए जितना कम से कम हो सके उतना खिड़की कम करवाइए। देखिए, खिड़की कम करने से काफ़ी फ़ायदे होते हैं। पहला तो फ़ायदा ये रहता है कि आपका ग्रिल नहीं लगता है, ग्रिल का पैसा बचता है, खिड़की का पैसा, शीशे का पैसा, काफ़ी पैसा कम हो जाता है अगर आप अपने घर में कम से कम विंडो खिड़की का प्रयोग करते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप किस तरीके से लकड़ी के काम को कम पैसे में करवा सकते हैं। तो देखिए, अगर आप लकड़ी के काम को पॉलिश, अगर आपको पॉलिश कराना है तो आप काफ़ी सारी लकड़ी लगवा सकते हैं। आपका बजट कम है, आप चाहते हैं कि पेंट में मैं ऐसी लकड़ी लगा दूं जिसमें दीमक भी ना लगे और चल जाए, मतलब ऐसी नहीं कि आ, कुछ साल बाद दीमक लग गया, तो उसके लिए आप देसी टीक कर सकते हैं और कच्ची पक्की, मतलब कच्ची और पक्की, मतलब थर्ड क्वालिटी वाली लकड़ी का आप प्रयोग कर सकते हैं देसी सागौन में। थर्ड क्वालिटी लकड़ी का आप प्रयोग कर सकते हैं देसी सागौन में। इसका प्रयोग आप अपने घर में कर सकते हैं और इसके बाद आप इसके ऊपर पेंट करा लीजिए। इसकी लाइफ काफ़ी अच्छी रहती है, चल जाता है पंद्रह बीस से बीस साल तक आराम से, अगर दीमक ना लगे, उससे भी ज़्यादा चल जाएगा। देखिए, लकड़ी की कोई भी लाइफ नहीं होती है, अगर वो चल गई तो आसमान तक, नहीं चली तो कहीं भी नहीं जाने वाली, वो वहीं की वहीं रह जाएगी। फिर भी अगर आपको चलाना है तो बहुत चल सकती है। लकड़ी को क्या है, उसके आगे गाड़ी बाँध देना कहना चल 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 चली जाएगी। <laughs> सॉरी मजाक करता, ऐसा नहीं है, फिर भी लकड़ी अच्छी खासी चल जाती है अगर उसमें दीमक ना लगे। वहीं अगर बात करते हैं दीमक और पानी ना लगे तो लकड़ी काफ़ी अच्छी चल जाती है। वहीं अगर हम लोग बात करें कि आप किस तरीके से लकड़ी के खर्चे को कम कर सकते हैं, तो देखिए सबसे पहला मुझे जो लगता है मेरे हिसाब से, अगर आपको लकड़ी के खर्चे को कम करना है तो आप एक ही जगह पे इसे कम कर सकते हैं। देखिए बाहर की तरफ आपको लकड़ी में कोई भी वो नहीं करना है, क्योंकि देखिए लकड़ी में क्या होता है कि बाहर की तरफ आपको डबल डोर चाहिए, डबल खिड़की चाहिए, डबल जाली पल्ला सब कुछ चाहिए, तो उसमें मैं कुछ भी नहीं कह सकता कि आपको कम करना चाहिए। पर जो मैंने बताया एसी वाला कि एसी अगर आप रूम में चलवा चलाते हैं तो कम से कम खिड़की का प्रयोग कर सकते हैं, ये बात तो बहुत ज़रूरी है। वहीं अगर हम बात करें, मेरा जो कहने का मतलब ये है कि जब आपने घर बनवाया तो आप एक आंगन ज़रूर देते होंगे। जिस जगह पे आप आंगन देते हैं, जो भी जाल पड़ता है, आंगन पड़ता है, उस जगह पे आपको सिंगल पताम की चौखट लगवानी चाहिए, या फिर आपको उस जगह पे खाली एक या दो खिड़की, ज़्यादा से ज़्यादा तीन खिड़की रख लीजिए, दो खिड़की नीचे और एक वेंटिलेशन, यही खिड़की आपको अपने रूम में लगवानी चाहिए। अब ये खिड़की क्यों रूम में लगवानी चाहिए, इसका एक कारण है। देखिए जब भी आप जाल लगाते हैं तो जाल के ऊपर ही आपको जाली का फ्रेम लगवा देना है, वो भी लोहे वाले से लगवाइए, लकड़ी वाले से, वो आपके ऊपर है, जैसे आपके जितना पैसा वो आप लगवा सकते हैं। तो आपको पहले तो जाली जो आपका फ्रेम है, जाली का जो जाल है जिससे रोशनी आती है, वहाँ पे आप जाली का फ्रेम लगवा लीजिए, जिससे कि ये होगा कि जो भी आपका जाली का फ्रेम है उससे जो भी आपके मच्छर रहेंगे वो अंदर नहीं आएंगे। अब मच्छर अंदर नहीं आएंगे तो आपको जो आंगन में है उसमें सिंगल पताम लगाएंगे तो उसमें आपको जाली का पल्ला लगवाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब सिंगल पताम चौखट बनवाएंगे उसमें आपका पैसा बचेगा, एक ही खिड़की बनेगी, मतलब शीशा वाली बनेगी, जाली वाली, सॉरी खाली शीशा वाली बनेगी, जाली वाली बनेगी नहीं, उसका पैसा बचेगा। और एक पैसा और आप बचा सकते अगर आपको ऐसा लगे। देखिए जाल की तरफ से कोई भी नहीं आने वाला है, चोरी करने कोई भी नहीं आने वाला, तो आप जो भी आपका आंगन है वहाँ पे आप ग्रिल भी नहीं दे सकते हैं, ग्रिल भी देने का आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से आप भी कुछ पैसा बचा सकते हैं। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि आप करोड़पति बन जाएंगे ये सब बचा के, पर हाँ इतना बचा लें कि हाँ बजट आपका थोड़ा बहुत बच जाएगा। ये आप जो तरीके हैं, इन तरीके से कुछ हद तक आप जो भी आपका आंगन का है उसमें आप कटौती करके ये चीज़ करके आप कुछ पैसा बचा सकते हैं। वहीं अगर हम मान लो बात करें कि किस लकड़ी की चौखट लगवाएं कि कम पैसे में हो जाए, तो उसके लिए आप नीम की लकड़ी का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए नीम की लकड़ी सबसे सस्ती मानी जाती है चौखट में और सब में, पर देखिए नीम की लकड़ी जल्दी मिलती नहीं है, क्योंकि उसमें दिक्कत ये होती है कि उसका पेड़ बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा होता है। तो क्या होता है जब पेड़ जो है इतना टेढ़ा मेढ़ा होता है तो उसमें सीधी लकड़ी नहीं निकलती, तो आपको सात फीट तक, साढ़े आठ फीट तक की लकड़ी मिलती नहीं है, तो उसमें ज्वाइंट देना पड़ता है जो कि बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। और अगर आप फिर भी अगर आप नीम की लकड़ी का चौखट लगवा रहे हैं तो आपको करना यह है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा होल फास्ट लगे, क्योंकि वो लकड़ी बहुत ही जल्दी ऐंठती है। ये मेरे घर में भी लगा है नीम की लकड़ी, बचत के चक्कर में लगा लिया था, इतना पैसा नहीं था इसलिए बचत के चक्कर में नीम की लकड़ी लग रही और वो ऐसी ऐंठती है क्या ही बताया जाए, वाह ही वाह। तो इसलिए आप ये काम कर सकते हैं कि उसमें जो भी आपकी लकड़ी है उसे ज़्यादा होल फास्ट लगाएं। तो कुछ इस तरीके से आपका जो भी घर बनवाएंगे आप कुछ हद तक जो भी आपका पैसा है वो बच जाएगा। मैं ये नहीं कहता आप राजा बाबू बन जाएंगे, पर ये है कि कुछ हद तक आपका पैसा कम पड़ जाएगा, क्योंकि ये चीज़ एक हिसाब से देखा जाए तो वेस्ट ऑफ मनी है। अगर आप पीछे की तरफ डबल दरवाजे देते तो उसका कोई मतलब नहीं, ग्रिल लगवाते उसका भी कोई मतलब नहीं है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो चलिए वीडियो चलिए वीडियो वीडियो चलिए वीडियो को लाइक करिएगा, दूसरे तक शेयर करिएगा। अगर शेयर नहीं किए तो ये हाथ कटाई ये वाला भी कटवा लूँगा, <laughs> सॉरी मजाक कर रहा था, ऐसा मत करिएगा। मन करे तो शेयर करिए, मन करे तो ना शेयर करिए, और नीचे कमेंट जरूर करिएगा।